Hi friends, Rajesh here from Technobuzznet. अगर आप Redmi Note 7 Pro के यूजर हैं देन आपके लिए एक काफी अच्छी न्यूज है कि फाइनली जो है चाइना के अंदर जो है MIUI 12.5 का फर्स्ट स्टेबल बिल्ड जो है रिलीज कर दिया गया है। तो यानी कि आप ये मान सकते हैं कि जल्द ही ग्लोबल और इंडियन वर्जन के अंदर भी आपको MIUI 12.5 का अपडेट जो है देखने को मिल सकता है। हाँ, एक बात जरूर है, जो बिल्ड इस टाइम पे रिलीज किया गया है चाइना के अंदर वो एंड्रॉइड 10 के ऊपर बेस्ड है और इसके अंदर कुछ फीचर्स मिसिंग भी हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कौन-कौन से फीचर्स जो हैं वो मिसिंग है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा कि मोस्टली 80% ऐसे लोग हैं जो वीडियो को वॉच तो जरूर करते हैं बट सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और रेड कलर के बटन को क्लिक करना मत भूलिएगा, जिससे हमें सपोर्ट मिलता है आप लोगों की तरफ से, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रह सकें। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्या-क्या फीचर्स जो है Redmi Note 7 Pro के जो यूजर्स हैं उनको इस फोन के अंदर मिसिंग देखने को मिलते हैं और क्या-क्या नए फीचर्स जो है 12.5 के स्टेबल वर्जन में इंक्लूड किए गए हैं चाइना के अंदर। तो मैं फिर से बता रहा हूं, ये चाइना बिल्ड है, आप इसको किसी कस्टम रिकवरी के थ्रू अपने फोन के अंदर फ्लैश भी कर सकते हैं अगर आपके फोन का बूट लोडर अनलॉक है। तो चलिए बिना देरी करते हुए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं आपको सेटिंग्स में दिखा देता हूं। इस टाइम पे हम जो है MIUI 12.5.1.0 का जो स्टेबल वर्जन है उसके ऊपर रन कर रहे हैं। डिवाइस मॉडल जो है हमारे पास Redmi Note 7 Pro है। अगर ऑल स्पेक्स में चलें तो आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे इस टाइम पे सिर्फ यहाँ पे आपको एंड्रॉइड वर्जन 10 ही यहाँ पे देखने को मिला है। एंड जो इवन सिक्योरिटी पैच है वो भी आपको फर्स्ट ऑफ मई 2021 का यहाँ पे दिया गया है और ये स्टेबल वर्जन है जो कि चाइना के अंदर फाइनली रिलीज हो गया है। तो यानी कि आप एक तरीके से ये उम्मीद लगा सकते हैं कि ग्लोबली भी जो है जल्द ही आपको जो है MIUI 12.5 का अपडेट जो है Redmi Note 7 Pro के यूजर्स को देखने को मिल सकता है। अगर कैमरे की बात करें तो कैमरा आपको वही इसके अंदर देखने को मिलता है जिसमें आपको night mode, 48 megapixel, short video, panorama, slow motion और टाइम लैप्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। बाकी जो आपको ब्लॉग मोड या फिर आपको क्लोन मोड वो सब जो है अभी इसके अंदर यहाँ पे प्रोवाइड नहीं किए गए हैं। तो ये कुछ ही ऑप्शन जो है आपको कैमरे के अंदर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। इवन जो गैलरी है, गैलरी के अंदर भी आपको फोटोज, एल्बम्स और रिकमेंडेड के ऑप्शन मिलते हैं। जो नए टूल्स जो इसके अंदर इंट्रोड्यूस किए थे वो आपको अभी भी देखने को नहीं मिले हैं। वीडियो टूल बॉक्स जो आपको देखने को मिल जाता है जिसमें रिकॉर्ड, स्क्रीनशॉट ये सब चीज़ें मिल जाती हैं, साउंड, म्यूजिक ऑप्शन या स्क्रीन ऑफ का, वो चीज़ें आपको ज़रूर यहाँ पे देखने को इसके अंदर मिल जाती हैं। इवन जो एनिमेशन हैं वो भी थोड़े से स्मूथ मुझे पहले से ज़रूर बेटर लगे हैं और आपको जो फ्लोटिंग विंडो का नया एनिमेशन जो इंट्रोड्यूस किया था वो अभी यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। आपको वही पुराना एनिमेशन जो है देखने को मिला है जो कि कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन पे काम करता है। तो फ्लोटिंग विंडोज जो है आपके फ़ोन के अंदर इस टाइम पे यहाँ पे वर्किंग है। कंट्रोल सेंटर जो है आपको मिल जाता है इसके अंदर, बट जिस कि आप देख पा रहे होंगे जो ब्राइटनेस लाइटर है वो नीचे पिन नहीं होता है, तो कंट्रोल सेंटर भी जो है आपको एंड्रॉइड 10 वाला ही देखने को मिला क्योंकि एंड्रॉइड 10 के ऊपर ही बेस्ड है। अभी आप इसमें स्वाइप करते हैं तो राइट साइड पे आपको नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिलते हैं।
और आपको राइट साइड पे वही आपको ऐप वॉल्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो थीम स्टोर आपको मिलता है इस रोम के अंदर। ऑब्वियसली बात है कि ये चाइना रोम है तो थीम स्टोर भी आपको चाइनीज ही यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर सेटिंग्स पैनल की बात की जाए तो सेटिंग्स पैनल का लुक जो है पूरा MIUI 12.5 का है। मुझे जो एक्सपेक्टेशन थी कि चाइना के अंदर जो है वो वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन का ऑप्शन जरूर देंगे स्टेबल वर्जन के अंदर। मोस्टली ये ग्लोबल के अंदर जो है किसी भी डिवाइस में अभी तक प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। मैं नहीं जानता वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, बट अगर आप देख पा रहे होंगे सुपर वॉलपेपर का सपोर्ट जो है जरूर जो है Note 7 Pro के यूजर्स को यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। आपको नॉर्मली जो है वॉलपेपर्स और वॉलपेपर कस्टमाइजेशन का ऑप्शन जरूर मिले हैं। रिंगटोन्स का ऑप्शन आपको मिल जाते हैं इसके अंदर, जो कि लेटेस्ट हैं, सारे के सारे नए आपको रिंगटोन्स मिले हैं। नोटिफिकेशन में आपको नेचर मिक्स का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, जो कि ग्लोबल में इस टाइम पे काफी सारे फोन्स के अंदर मिसिंग है। बाकी कुछ और चीज़ों की बात करें तो लॉक स्क्रीन आपको वही मिल जाती है, उसमें ज़्यादा कुछ दिखाने वाला है नहीं। MIUI 12 का डिस्प्ले में वही आपको इसके अंदर लाइट मोड, डार्क मोड चीज़ें मिल जाती हैं। फॉन्ट सेटिंग्स वगैरह भी आपको जरूर थोड़ा सा नए यूआई के साथ जो है यहाँ प्रोवाइड किया गया, बट वो सिर्फ चाइना के अंदर ही देखने को मिलता है। ग्लोबल वर्जन या इंडियन वर्जन में आते आते इसमें काफ़ी सारे जो है चेंजेस हो जाते हैं। जिस तरीके से आपको चाइना वर्जन में देखने को मिलता है उनमें से बहुत ही कम चीज़ें जो है आपको इंडियन वर्जन में आगे चल के प्रोवाइड की जाती हैं। साउंड एंड वाइब्रेशन आप देख ही चुके हैं, जिसके अंदर नोटिफिकेशन वगैरह आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। डिस्प्ले का पैनल आप देख चुके हैं। नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर में जाएं तो वही आपको कंट्रोल सेंटर के ऑप्शन जो है यहाँ पे जरूर दिए गए हैं। नोटिफिकेशन शेड्स को आप यूज़ कर सकते हैं। ग्रुप नोटिफिकेशन जो है यहाँ पे मेंशन किया गया है। ऐप नोटिफिकेशन को भी आप यहाँ पे इजीली एक्सेस कर पाते हैं। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे ज़रूर मिल जाती हैं। होम स्क्रीन की बात की जाए तो लॉन्चर आपको लेटेस्ट ही मिला है, जिसमें आपको अरेंज आइटम्स इन रिसेंट्स के भी ऑप्शन जो है यहाँ पे कंपनी ने प्रोवाइड किए हैं चाइना स्टेबल वर्जन के अंदर, जिसमें आप वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली जो है अपने रिसेंट पार्ट्स को यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इस रोम को इंस्टॉल करने के लिए आपके फ़ोन के अंदर कोई कस्टम रिकवरी होनी चाहिए और उसके थ्रू जो है आप इस जिप फाइल को अपने फ़ोन के अंदर फ्लैश कर सकते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो चाइना के अंदर जो है काफ़ी सारे फीचर्स जो है इस टाइम पे इंप्लीमेंट किए गए हैं। हाँ, कुछ फीचर्स ज़रूर मिसिंग है, जैसे डॉल्बी आपको देखने को नहीं मिलता है इसके अंदर। एनिमेशंस में थोड़े बहुत जो है उस तरीके के चेंजेस नहीं है जो कि फ्लैगशिप फोन्स में आपको देखने को मिले हैं। कैमरे में काफ़ी सारे फीचर्स मिसिंग है, वो ऑब्वियसली होने थे। इंडिया में भी आपको कुछ ही लिमिटेड कैमरे के फीचर्स आपको देखने को मिलने वाले हैं। बट अच्छी बात यह है कि 12.5 जो है चाइना के अंदर ऑलरेडी रिलीज हो चुका है, वो भी स्टेबल वर्जन। बाकी आपको बैटरी का लुक आपको वही मिल जाता है, battery and battery saver. China के अंदर जो स्क्रीन टाइम मिलता है वो लेटेस्ट मिलता है with focus mode, but India के अंदर ये डिजिटल वेलबींग के साथ साथ आपको मिलेगा। स्पेशल फीचर्स में वही गेम टर्बो वगैरह आपको मिल जाता है, जिसमें वॉइस चेंजर नहीं है, जो कि Redmi Note 7 Pro के यूजर्स को नहीं मिलने वाला था। एडिशनल सेटिंग्स में वही आपको date time, language input, gesture shortcuts, ये सब चीज़ें जो है यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर आप इसको इंस्टॉल करना चाहते हैं तो किसी कस्टम रोम के थ्रू जो है जरूर इंस्टॉल करते हैं। रोम इस टाइम पे जरूर स्मूथ है, बट हाँ कभी कभार कंट्रोल सेंटर पे यहाँ पे ये लैग जरूर करता है। जब कभी आप कंट्रोल सेंटर पे होते हैं और वापस जो है किसी एप्लीकेशन के ऊपर जाते हैं तब ये लैग यहाँ पे ज़रूर करता है। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो परफॉर्मेंस इस टाइम पे मुझे ठीक ही लग रही है, कोई ज़्यादा इश्यूज जो है मैंने इस टाइम पे फेस नहीं किए हैं। कल शाम को ही ये रिलीज हुआ है चाइना के अंदर और हम इसको अपने Redmi Note 7 Pro के अंदर इंडियन वर्जन के अंदर यूज़ कर पा रहे हैं। अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका जिप लिंक दे दिया है, जहां से आप इसको डाउनलोड करके किसी कस्टम रिकवरी के थ्रू अपने फ़ोन के अंदर फ्लैश कर सकते हैं। तो बस आज का ये वीडियो थोड़ा सा इसी के ऊपर था कि मैं थोड़ा सा आपको प्रीव्यू देना चाहता था कि चाइना के अंदर जो है MIUI 12.5 का वर्जन जो है रिलीज हो गया है, स्टेबल वर्जन एंड्रॉइड 10 के साथ, और कुछ इस तरीके के फीचर जो है चाइना के अंदर देखने को मिले हैं। हाँ, ये जरूर है कि ये सभी फीचर जो है आपको इंडिया के अंदर देखने को नहीं मिलने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.